नमस्कार, आप देख रहे हैं news4nation और मैं स्वाति पांडे आपके साथ। सीएम nitish kumar ये कहते नहीं थकते हैं कि bihar में सुशासन वाली सरकार है, bihar में जनता का राज है। bihar में जनता का राज है या नहीं ये तो पता नहीं, लेकिन bihar में अपराधियों का राज जरूर है। ये हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि bihar में आए दिन ऐसी घटनाएं सामने आ जाती है, bihar में आए दिन ऐसी खबरें सामने आ जाती है जिसके बाद ये लगता है कि bihar में अपराधियों ने bihar पुलिस प्रशासन के नाक में दम कर रखा है। bihar में अपराधियों ने कानून को अपने ठेंगे पर ले रखा है। bihar में आए दिन हत्याएं हो जाती हैं, लूटपाट जैसी खबरें सामने आने लगती है, चोरी डकैती तो जैसे मानिए आम सी हो गई है। बता दें कि इन अपराधियों से आम तो आम, अब खास लोग भी नहीं बच पा रहे हैं। रिटायर्ड आईजी के घर ही बीते दिनों चोरों ने हाथ साफ कर लिया, लाखों की नकदी उड़ा लिए, साथ ही साथ साठ गोलियां भी ये चोर लेकर आईजी के घर से फरार हो जाते हैं। आखिर ये आईजी हैं कौन जिनके घर बीते रात जो है चोर उनके घर पर घुस जाते हैं और घर से ही इतने बड़े वारदात को अंजाम दे देते हैं। बता दें कि फुलवारी शरीफ थाना के पूर्णेंदु नगर में अपराधियों ने रिटायर्ड आईजी रघुवंश प्रसाद यादव के घर चोरी की वारदात को अंजाम दिया है। खिड़की की ग्रिल उखाड़ चोर घर में दाखिल हुए थे। बदमाश राइफल की साठ गोलियां, इक्कीस हजार नकद और दो महंगी गाड़ी, महंगी घड़ी चुरा ले गए। पीड़ित परिवार के साथ बगल के कमरे में सो रहे थे। चोरों ने इतनी सफाई से घटना को अंजाम दिया कि सेवानिवृत्त आईजी को भनक तक नहीं लगी। सुबह उठने पर घटना की सूचना पुलिस को दी गई। फुलवारी शरीफ थानेदार सफीर आलम ने बताया कि घर में सीसीटीवी कैमरा नहीं लगा है। इलाके में लगे अन्य कैमरे को खंगाला जा रहा है। पहचान होते ही आरोपितों को गिरफ्तार कर लिया जाएगा। रघुवंश प्रसाद यादव ने अपने परिवार के साथ पूर्णेंदु नगर में रहते हैं। गुरुवार की रात वह अपने मकान के निचले तल्ले के एक कमरे में सो रहे थे। इसी दौरान अपराधियों ने स्क्रू खोलकर खिड़की की ग्रिल उखाड़ दी और कमरे में घुस गए। चोरों ने पूरे घर को खंगाला और अलमीरा में रखे इक्कीस हजार रुपए, दो कीमती घड़ी और लाइसेंसी राइफल के साठ कारतूस चुरा लिए। सुबह उठने पर रघुवंश प्रसाद कमरे में सामान अस्त व्यस्त देखकर अवाक रह गए। बाद में कारतूस, नकदी और घड़ी गायब मिली। रिटायर्ड आईजी रघुवंश प्रसाद यादव ने बताया कि राइफल दूसरे कमरे में रखी हुई थी, जिसके कारण वह चोरी होने से बच गई। चोरों ने कारतूस चुरा लिया, लेकिन उसका डब्बा वहीं छोड़ दिया। रघुवंश प्रसाद यादव वर्ष दो हज़ार ग्यारह में ही रिटायर्ड हुए थे। बता दें कि इसी अंदाज में डीएसपी के घर भी कुछ जो है वो चोरी हुई थी। चोरी, चोरों ने इससे पहले गुरुवार की रात एक अन्य घर में भी चोरी की प्रयास की, की थी, लेकिन वे सफल नहीं हो सके थे। मालूम हो कि एक सप्ताह पहले भी घटना स्थल से कुछ दूरी पर जय हिंद कॉलोनी में अपराधियों ने इसी अंदाज में खिड़की की ग्रिल उखाड़ रिटायर्ड डीएसपी रामराज के घर में चोरी की घटना को अंजाम दिया था। उनके घर से करीब पाँच लाख के गहनों व नकदी की चोरी हुई थी। पुलिस का मानना है कि एक ही गिरोह इस इलाके में चोरी कर रहा है। ये घटना कोई पहली घटना नहीं है। बता दें कि इससे पहले भी कदम कुआं थाना इलाके के जगत नारायण रोड स्थित जगजीवन गली में Patna विवि के प्रोफेसर डॉक्टर नूतन गुप्ता के घर भी शुक्रवार की दोपहर लाखों की संपत्ति चोरी हो गई। सातिर रोशनदान को तोड़कर घर में घुसे और पिछहत्तर हजार नकद समेत छह लाख रुपए से अधिक के जेवर गायब कर दिए। कदम कुआं थानेदार विमलेंदु कुमार ने बताया कि घटना की छानबीन की जा रही है। डॉक्टर नूतन गुप्ता इतिहास विभाग की सहायक प्रोफेसर हैं। इनके पति डॉक्टर अशोक कुमार नामी कोचिंग संस्थान के निदेशक हैं। शुक्रवार को उनके पति अपने संस्थान दोनों बच्चे पढ़ने चले गए। इसके बाद नूतन गुप्ता ताला लगाकर सुबह ग्यारह बजे विश्वविद्यालय चली गई। दोनों बच्चे एक बजे लौटे तो देखा दोनों कमरों और अलमारी में रखा सामान अस्त व्यस्त है। बच्चों की जानकारी पर उनके माता-पिता पहुंचे। नूतन ने बताया कि अलमी-, अलमीरा में रखे पचास हजार रुपए नगद, मंगलसूत्र, सीताहार, सोने का चेन, कर्णफूल, झुमका, पायल, नाक का आठ नोज पिन, एक हीरा का नोज पिन, स्मार्ट वॉच, एक मोबाइल और दूसरे कमरे में रखा पच्चीस हजार कैश गायब था। देखिए, जो चोर है वो अब वीआईपी लोगों को निशा के ऊपर निशाना साध रहे हैं। कभी विवि के प्रोफेसर के घर पर चोरी हो जाती है, कभी जो है रिटायर्ड डीएसपी के घर पर चोरी हो जाती है, कभी रिटायर्ड आईजी के घर पर चोरी हो जाती है। जहां nitish kumar गला फाड़ फाड़ कर, चीख चीख कर सार्वजनिक मंचों से ये समझाने की कोशिश करते हैं, ये कहने की कोशिश करते हैं कि bihar में पुलिस प्रशासन बिल्कुल स्ट्रिक्ट है, bihar में जनता का राज है, तो वहीं दूसरी तरफ आए दिन ऐसी घटनाएं सामने आती है जिसके बाद bihar पुलिस प्रशासन की भद पीटती नजर आती है। यह पुलिस अब आम तो आम, लेकिन अब खास को भी निशाना के ऊपर निशाना साधने लगे हैं और चोरी जैसी वारदात को अंजाम देने लगे हैं। फिलहाल तो इस खबर में बस इतना ही। और भी वीडियोस और अपडेट्स के लिए आप देखते रहें news4nation.